नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। आज का हमारा विषय है किसी व्यक्ति के नाखून के विषय में। अंगुलियों के प्रथम भाग में पाने वाले नाखून, इस प्रकार के नाखून अंगूठे सहित इस प्रकार के नाखून पाए जाते हैं। इसके विषय में अक्सर हम देखते हैं कि नाखून पर कभी उजले तो कभी काले, तो कभी अर्धचंद्र, मतलब तरह तरह के दाग और निशान दिखाई पड़ते हैं जो समय के साथ आते हैं और समय के साथ खत्म भी हो जाते हैं। आखिर ये दाग जो है, जो नाखून पे आते हैं, ये क्या कहना चाहते हैं, भविष्य की ओर क्या इंगित करते हैं, क्या बताना चाहते हैं, ये बहुत कुछ कहते हैं। इसके विषय में आज के अंक में जानेंगे। इससे पहले जिस भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, कृपया सब्सक्राइब कर लें। आइए शुरू करते हैं नाखून के विषय। अगर आपके नाखून पे कहीं भी काला धब्बा नजर आता है, किसी भी उंगली में, किसी भी उंगली की बात कर रहा हूँ, अंगूठे सहित, ये हमारी अंगूठा है, ये तर्जनी है, ये मध्यमा है, ये अनामिका है, ये कनिष्ठिका है। उंगली पर ध्यान दें, ये उल्टी हाथ की तस्वीर है। अगर इसमें कहीं भी काला दाग नजर आता है तो ये दिखलाता है कि काला जो है ये किसी आने वाले समस्या के विषय में बता रहा है, कोई समस्या चल रहा है उसके विषय में बता रहा है। जैसे ही वो समस्या खत्म हो जाएगा, ये काला दाग खत्म हो जाएगा। अगर काला की जगह कहीं अंगूठे पर कोई सफ़ेद निशान दिखाई पड़ता है तो सफ़ेद निशान इस चीज़ को दिखलाता है कि आपके स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ी चल रही है। जैसे ही स्वास्थ्य सही होगा, ये सफ़ेद निशान भी धीरे धीरे गायब हो जाएगा। ये अक्सर देखा गया, आपने भी देखा होगा, दाग आते हैं चले जाते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ तीसरा चिन्ह, जो सबसे ज़्यादा प्रमुख है, अर्धचंद्र चिन्ह। अंगूठे पे इस प्रकार से उंगली में अर्धचंद्र का निशान बनता है, इस प्रकार से अक्सर आपने देखा होगा। आपने बचपन से लेकर अभी तक ध्यान दिया होगा कि ये चंद्र के निशान बनते हैं, गायब हो जाते हैं, विलुप्त हो जाते हैं, बनते हैं, विलुप्त हो जाते हैं, कभी बड़े बन जाते हैं, काफ़ी बड़े, कभी बहुत छोटे, कभी खत्म हो जाते हैं। अर्धचंद्र को लेके लोग तरह तरह की बातें बोलते हैं समाज में, लेकिन इसका जो ज्योतिषी के अनुसार, हमारे सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार, जिसमें इसका विस्तृत वर्णन किया गया है, उसके अनुसार ये जो है तरह तरह के कई प्रकार के प्रगति को दिखलाते हैं। एक तरह से ये प्रगति को मतलब ये शुभ चिन्ह माना जाता है। अब है कि किस उंगली पर है, ये इस पर निर्भर करता है किस प्रकार की। अगर मान लिया जाए आपकी तर्जनी उंगली, मैं अंगूठे की बगल वाली उंगली के विषय में बात कर रहा हूँ, ये हमारी तर्जनी उंगली है। अगर तर्जनी उंगली के नाखून पर इस प्रकार से अर्धचंद्र बनता हो, इस प्रकार से आधा चंद्र, मतलब बहुत बड़ी चंद्रमा की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, जो समान रूप से अर्धचंद्र बनता हो उसकी बात कर रहा हूँ। तो ये बतलाता है कि आपको कहीं ना कहीं से शुभ समाचार मिलने वाला, ये शुभ समाचार आपके जो है नौकरी से हो सकता है, राज्य सेवा में उन्नति का हो सकता है, या फिर समाज में प्रगति का हो सकता है। तो ये शुभ समाचार होता है। चूँकि ये तर्जनी उंगली पे बनता है तो ये मान सम्मान प्रगति के संबंध में प्रगति को दिखलाता है। अब आइए मध्यमा उंगली, मध्यमा हमारी बीच वाली उंगली है। ये बीच वाली उंगली में अगर इस प्रकार से अर्धचंद्र बन रहा हो तो इसका क्या अर्थ है?
ये बीच वाली उंगली में बनना ये दिखलाता है कि ऐसे व्यक्ति को आकस्मिक धन का लाभ हो सकता है, शुभ समाचार प्राप्त हो सकते हैं। क्योंकि ये शनि का उंगली होता है, शनि के क्षेत्र में तो शनि धन का कारक होता है, इसलिए ऐसा कुछ आपके साथ होने वाला है जो आपको अति शीघ्र, चाहे किसी भी कार्य से हो, जो भी कार्य करते हो, धन का लाभ दिलाएगा। इसके बाद है हमारी अनामिका उंगली, जो कनिष्ठिका मतलब छोटी उंगली के बगल वाली उंगली अनामिका उंगली कहलाती है। अनामिका उंगली पर इस प्रकार से अगर आवे तो ये व्यापारिक लाभ को दिखलाता है। आप अगर कोई व्यापार करते हैं, व्यवसाय करते हैं, तो ये व्यापारिक व्यापार और व्यवसाय के संबंध में होने वाले अच्छे लाभ को दिखलाता है। ये क्या ये चिन्ह हमेशा बने रहेगा? बिल्कुल नहीं। ये चिन्ह समय के साथ आते हैं और समय के साथ विलुप्त हो जाते हैं। ये अच्छे दिन को दिखलाते हैं, जैसे ही आपके अच्छे दिन धीरे धीरे खत्म होंगे, चिन्ह भी खत्म हो जाएंगे। क्या खत्म होने के बाद बुरे दिन शुरू हो जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ ये बतलाते हैं कि आपको अच्छ, कुछ अच्छा मिलने वाला है। आइए अब तीसरी चौथी उंगली जो हमारी कनिष्ठिका है, सबसे छोटी उंगली, इसकी भी बात करते हैं। अगर इस पे इस प्रकार से अर्धचंद्र का निशान बने तो ये कार्य में उन्नति को दिखलाता है, ये शुभ संकेत समझना चाहिए। व्यापारिक कार्य कनिष्ठिका में जो है विशेषकर व्यापारिक उन्नति, अंगूठे में अगर बनता हो, अंगूठे में अगर अर्धचंद्र बनता हो तो ये उन्नति का सूचक है, शुभ संकेत इसको समझिए, अच्छा कुछ होने वाला है। अगर अर्धचंद्र बहुत बड़ा हो, अर्धचंद्र अगर आपके हथेली में बहुत बड़ा बनता हो, मान लीजिए आधा नाखून छेक लेता हो, तो ये अच्छा संकेत नहीं माना जाता है, बहुत अच्छा शुभ संकेत नहीं माना जाता है। तो अर्धचंद्र छोटा हो, सामान्य हो तो अच्छा। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।